राजस्थान में Bhajanlal सरकार के गठन को आठ महीने बीत चुके हैं, लेकिन मंत्रियों का ढुलमुल रवैया अभी भी जारी है। सवालों का सही तरीके से जवाब ना दे पाना और कार्य प्रणाली को लेकर सरकार के चार मंत्री विधानसभा में हंगामे की वजह बन चुके हैं। इन मंत्रियों की वजह से सदन में कम से कम दस बार जोरदार हंगामा देखने को मिला। विधानसभा के अंदर सियासी स्थिति इतनी खराब है कि Bhajanlal के दो मंत्रियों के बचाव में स्पीकर वासुदेव देवनानी को आगे आना पड़ गया था। मंत्रियों की वजह से विधानसभा में सरकार की ऐसी हालत के बाद राजस्थान की सियासी गलियारों में दो चर्चा है। पहला ये कि क्या इन मंत्रियों का कोई विकल्प ढूंढा जाएगा और दूसरा ये कि क्या सरकार इसी तरह चलती रहेगी। नमस्कार, मैं हूं शेख जूही, आप देख रहे हैं TheNagari News. राजस्थान में बाजरे की खरीद का मुद्दा लंबे वक्त से गर्म है। विधानसभा में प्रश्नकाल के दौरान बयाना से विधायक रितु बानवात ने इसको लेकर सवाल पूछा, जिस पर खाद्य मंत्री सुमित गोदारा को जवाब देना था। सुमित बाजरे की खरीद पर गोलमाल जवाब दे रहे थे, जिस पर congress के विधायक हंगामा करने लगे। अपने मंत्री की मखौल होते देख खुद मुख्यमंत्री bhajanlalsharma उठ गए। शर्मा ने विधायकों को आश्वासन दिया कि सरकार सही कीमत पर बाजरा खरीदेगी। वहीं विधायक अतुल बंसाली ने विधानसभा में एक सवाल पूछा जो भ्रष्टाचार के आरोपी ब्यूरोक्रेट्स पर केस चलाने की मंजूरी से जुड़ा हुआ था। इस सवाल का जवाब देने के लिए कानून मंत्री जोगाराम पटेल खड़े हुए। पटेल ने जवाब के दौरान 2018 का आंकड़ा पेश करना शुरू कर दिया। इस पर नेता प्रतिपक्ष tikaramjully ने कहा कि पिछले आठ महीने में कितने अफसरों पर केस की मंजूरी दी गई है, सिर्फ ये बताएं। जूली के सवाल पर पटेल फंस गए। पटेल ने इस सवाल के जवाब में जीरो कह दिया, जिसके बाद congress के विधायकों ने हंगामा शुरू कर दिया। congress विधायकों के हंगामे को शांत कराने के लिए विधानसभा स्पीकर वासुदेव देवनानी को बोलना पड़ा। वहीं सदन की शुरुआत में शिक्षा मंत्री madandilawar की वजह से सरकार बैकफुट पर रही। दिलावर ने आदिवासियों को लेकर विवादित टिप्पणी कर दी थी। विधानसभा में इसको लेकर कई दिनों तक हंगामा हुआ। आखिर में madandilawar को माफी मांगनी पड़ गई। दिलावर की माफी मांगने के बाद कांग्रेसी शांत हुए। वहीं विधानसभा का सत्र शुरू होने से पहले ही kirodilalmeena ने इस्तीफा दे दिया। चलते सत्र में इस्तीफे ने सरकार की टेंशन बढ़ा दी, क्योंकि सरकार ने इस्तीफा स्वीकार नहीं किया, जिसकी वजह से kirodilalmeena ने भी विधानसभा जाने से इनकार कर दिया। आखिर में सरकार ने उनकी अनुपस्थिति का पत्र विधानसभा स्पीकर को सौंप दिया और उनका विभाग अन्य मंत्रियों को दे दिया गया। विधानसभा में स्पीकर ने जवाब जब इस पत्र को पढ़ना शुरू किया तो congress के विधायकों ने हंगामा कर दिया। विधायकों का कहना था कि kirodilalmeena ने इस्तीफा दे दिया तो फिर इसका जिक्र सरकार क्यों नहीं कर पा रही। विपक्ष के सवाल पर सरकार कुछ नहीं बोल पाई, जिसके बाद स्पीकर को बचाव में आना पड़ा। स्पीकर बोले कि अभी उन्होंने ये पत्र दिया है, बाद में क्या होगा उससे भी हम आपको बता देंगे। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए TheNagari News. शुक्रिया।